Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. आज इस वीडियो में बात करेंगे रिगार्डिंग wazirx, क्या चीज़ें यहाँ पे चल रही है। अगर आपके फंड्स wazirx में फंसे हुए हैं तो क्या चीज़ें आप लोग यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्या आपको यहाँ पे फंड्स वापस मिलेंगे, क्या यहाँ पे विड्रॉल जो है वो ओपन करे जाएंगे, यहाँ पे जो पोल चल रहा है उसका क्या रिजल्ट आएगा, एंड साइमल्टेनियसली यहाँ पे जो फीडबैक लिया जा रहा है फ्रॉम wazirx उसका क्या वे फॉरवर्ड हो सकता है। ये जो चीज़ें हुई wazirx के साथ, इनफैक्ट जो ये हैक हुआ, ये पॉसिबिलिटी है कि किसी और एक्सचेंज के साथ भी हो सकता था। And that is probably one of the reason हम आपसे हमेशा बोलते हैं कि अपने क्रिप्टोज को अपने कोल्ड स्टोरेज वॉलेट में रखिए, किसी भी एक्सचेंज में मत रखिए। एक्सचेंज मार्केट में होते हैं because वहां पे आप ट्रेडिंग कर सकते हो, वहां पे आप क्रिप्टोज को परचेज कर सकते हो। It is not a place जहां पे आप अपने क्रिप्टोज को स्टोर करके रखें। And that was one problem जिसके बारे में हम शुरू से बात कर रहे थे। पॉसिबिलिटी यहाँ पे ये भी है कि अगर शुरू से ही यहाँ पे विड्रॉल जो है वो दिया जाता क्रिप्टोज का, there would have been many investor जो अपने क्रिप्टोज को wazirx से निकाल के अपने कोल्ड स्टोरेज वॉलेट पे रखते। बट जहाँ पे ये सारी चीजें हो चुकी हैं, अब बात करते हैं कि वे फॉरवर्ड क्या है, क्या चीजें करंटली यहाँ पे देखने को मिल रही है एज अ क्रिप्टो इन्वेस्टर जिनके फंड्स यहाँ पे wazirx में फंसे हुए, एंड क्या इस पूरी चीज का एक आउटकम निकल के सामने आएगा। Because eventually एक क्रिप्टो इन्वेस्टर यही चाहता है कि हमने क्रिप्टोज में इन्वेस्ट करा है, ठीक है, मार्केट ऊपर जाए नीचे जाए, वहां पे जो लॉस हुए वो लॉस हुए, but because of somebody else's mistake हम लोगों को मार्केट में लॉस नहीं होना चाहिए। एंड कहीं ना कहीं क्रिप्टो इन्वेस्टर यहाँ पे एकदम सही है। जहां पे हम लोग बात करते हैं wazirx की, yes, one of the exchange जो हमेशा लाइमलाइट में रहा, वन ऑफ the exchange जिसके ऊपर काफी बार उंगलियां उठी। We still remember यहाँ पे wazirx and Binance को लेके जो टसल सामने आई थी, वो टसल में जो लास्ट वर्ड्स थे वो आए थे from C Z. But most importantly आज के टाइम में क्या चीजें चल रही है, एक इन्वेस्टर जिसके यहाँ पे फंड्स बढ़े हुए हैं wazirx, क्या वो यहाँ से अपने फंड्स निकाल पाएगा, एंड ये क्या ड्रामा चल रहा है पैंतालीस टू पचपन परसेंट, ये भी समझने की कोशिश करते चलते हैं कुछ आर्टिकल्स में, समझते क्या करंट सिचुएशन है एंड क्या चीजें हम लोग आगे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Will you be able to withdraw your funds from wazirx? Well, इसके बारे में भी बात करेंगे। बट यहाँ पे कुछ आर्टिकल्स में जाने से पहले आपको अभी भी बता दें, अगर अभी भी आपके फंड्स किसी भी एक्सचेंज में, the best thing is कि आप अपने कोल्ड स्टोरेज वॉलेट में उनको रखिए, अपने क्रिप्टोज को कोल्ड स्टोरेज वॉलेट में रखिए, because cryptocurrency market में एक बुल सीजन का हम सब लोग वेट कर रहे हैं। जस्ट इन केस अगर वो बुल सीजन मार्केट में आता है, you will not be able to take out the profit जो आप लोग मार्केट से निकालना चाहते हो। अगर आपके फंड्स आपके पास नहीं रहेंगे तो इवेंचुअली आप लोग मार्केट से प्रॉफिट नहीं निकाल पाओगे। ऑन the other hand आप लोग मार्केट से रिकवरी करने की सोचोगे। वेल, जो एक सिचुएशन करंटली चल रही है ऑफ wazirx, ये पूरी की पूरी क्रिप्टो कम्युनिटी को, स्पेशली अगर हम इंडिया की बात करें तो काफी पीछे ले जाता है, जहां पे आज के टाइम में पीपल वर इंटरेस्टेड, नए रिटेल इन्वेस्टर मार्केट में आ रहे थे आफ्टर ऑल the taxation जो यहाँ से गवर्नमेंट लगाती है। इनफैक्ट यहाँ पे एफ I U के लिस्टेड एक्सचेंज के नाम भी सामने आए, but eventually after all that अगर ऐसी कुछ सिचुएशन सामने आती है, that is not a good situation to stay in. But अब यहाँ पे क्या चीजें अभी करंटली हो रही है, क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, उसके बारे में बात करते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं इस आर्टिकल को लेके जो यहाँ पे wazirx ने प्रिंट करा। wazirx ये बोलता है managing your funds after the cyber attack. अब ये जो साइबर अटैक है ये छोटा मोटा नहीं था, let us remind you. ये जो अटैक था that was of two hundred thirty million dollars, काफी बड़ा ये अमाउंट होता है। एंड यस, यहाँ पे ये फंड जो है वो चोरी हुए फ्रॉम अ सिंगल वॉलेट। हम लोग भी अपने जो फंड्स रखते हैं वो कोई एक वॉलेट में नहीं रखते, डिपेंडिंग आप कितना पैसा इन्वेस्ट करते हो in the cryptocurrency market. It is always better कि आप अलग अलग जगह उनको स्टोर करते हुए चले। अब यहाँ पे बात करते हैं हम लोग डायरेक्टली डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फंड्स। अब ये जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिसको लेके काफी लोग नाखुश है एंड होने भी चाहिए। fifty-five percent of user crypto asset will be made available for trading or withdrawal depending upon the option that you select. यहाँ पे एक पोलिंग जो है वो कराई जा रही है। आफ्टर the attack यहाँ पे जो इन्वेस्टर है उनसे बोला जा रहा है कि आप पोल करके बताओ कि आपको ये बचा हुआ पैसा वापस चाहिए कि नहीं चाहिए। Do you want fifty-five percent of your entire portfolio back or not? यहाँ पे आगे ये भी लिखा है while the remaining forty-five percent will be converted into U S D T equivalent tokens and locked. यहाँ पे जो forty-five percent आपका रिमेनिंग है वो आपको शोकेस तो होगा आपके वॉलेट में, बट वो लॉक्ड होगा एंड होगा इन फॉर्म ऑफ U S D T। अब इस चीज को लेके काफी यहाँ पे क्रिटिसिज्म जो है wazirx फेस कर रहा है एंड यस करना भी चाहिए। यहाँ पे the point is कि आप fifty-five percent of users crypto asset जो है वो वापस तो कर रहे हैं। अभी तक कीप इन माइंड आप लोगों ने डेडलाइन कुछ भी नहीं रखी, थर्ड ऑफ अगस्त तक यहाँ पे ये पोल जो है वो चलेगा, उसके बाद यहाँ पे डिसाइड होगा। ऑल्दो उसके ऊपर भी एक और स्टेटमेंट जो है वो निश्चल सेठी का सामने आया, उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। But the remaining forty-five percent आपको यहाँ पे कन्वर्टेड मिलेगा आपके वॉलेट में, स्पॉट वॉलेट में wazirx की एज यू एस डी टी and वो होगा lock lock for quite a long time. अब वो कब तक होता है वो कोई आइडिया यहाँ पे कुछ भी नहीं दिया, कोई टाइमलाइन यहाँ पे नहीं दी गई है। इनफैक्ट ये पचपन परसेंट कब वापस होंगे उसकी भी टाइमलाइन यहाँ पे मेंशन नहीं है। For both options we'll create a balance portfolio for your unlocked portion, fifty-five percent of your total investment. मतलब अगर आपने एक लाख रुपए डाला है तो पचपन हजार यहाँ पे आपके अनलॉक्ड होंगे एंड फोर्टी फाइव थाउजेंड यहाँ पे आपके लॉक्ड होंगे in U S D T. Using a basket of crypto assets derived from available crypto assets on the platform. If fifty-five percent of your unlocked portfolio includes affected tokens, we'll balance it by replacing with the affected portion with the basket of unaffected crypto assets available on the platform. अब यहाँ पे इस चीज को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। काफी ऐसे लोग हैं जिन्होंने यहाँ पे ऑल्ट कॉइन्स में इन्वेस्ट करा था। अब कौन कौन से यहाँ पे क्रिप्टोज एग्जैक्टली कितने अमाउंट के यहाँ पे हैक हुए वो भी यहाँ पे सामने नहीं आया। काफी ऐसी चीजें हैं जिसकी क्लैरिटी अभी तक लोगों को नहीं मिली है। ऑल्दो एक रिपोर्ट है जरूर यहाँ पे आई है जो पब्लिश हुई है, जो बताता है कि कौन कौन से crypto कितनी वैल्यू के मार्केट में हैक हुए। बट फिर भी अगर हम यहाँ पे बात करें, ये चीजें जो है वो wazirx के थ्रू सामने आनी चाहिए थी। एक आदमी जिसने शायद यहाँ पे बिटकॉइन में इन्वेस्ट करा, सारा अमाउंट जो है वो बिटकॉइन में इन्वेस्ट करा एंड सपोजिटली बिटकॉइन यहाँ पे अफेक्ट नहीं हुआ है फ्रॉम this hack.
बट फिर भी वो अपना forty five percent of the total amount जो है वो लॉस कर देता है because of the hack यहाँ पे जो मार्केट में हुआ है विद wazirx. यहाँ पे आगे बात कर रहे हैं रिकवरी एफर्ट्स की। रिकवरी एफर्ट्स यहाँ पे डेफिनेटली यहाँ पे एक बाउंटी जो है वो wazirx ने रखी है ऑफ टेन परसेंट, काफी बड़ी बाउंटी है, बट इसमें अभी क्या अपडेट्स हैं वो कुछ भी सामने नहीं आए। आप यहाँ पे स्लोली एंड स्टेडिली आप लोगों को भी पता चलेगा। बातें जो है वो बहुत करी जा रही है, बट कोई टाइमलाइन किसी भी चीज की यहाँ पे प्रोवाइड नहीं करी जा रही। अब यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज है ऑफ पोर्टफोलियो वैल्यूएशन। अब किस बेसिस में आपको fifty five percent of your unlock tokens हैं जो वो मिलेंगे। यहाँ पे बोला जा रहा है कि यहाँ पे twenty first of July twenty twenty four को eight thirty P M Indian standard time को जो रेट्स चल रहे थे उस टाइम में, उसी रेट्स के अकॉर्डिंगली आपको फिफ्टी फाइव परसेंट का आपको पोर्टफोलियो वापस दिया जाएगा, इररिस्पेक्टिव ऑफ वो कितना बढ़ जाता है उसके बाद या कितना डिक्लाइन हो जाता है। अब यहाँ पे अगर देखा जाए बहुत interestingly twenty first of July let's assume कि बिटकॉइन का प्राइस जो है वो सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर चल रहा था and at the time of the release of tokens यहाँ पे बिटकॉइन का price touches somewhere around seventy thousand या सेवेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर। तो यहाँ पे आपके फिफ्टी फाइव परसेंट भी वैल्यू जो है वो वापस नहीं आती। यहाँ पे जो आपको वैल्यू दी जाएगी that will be according to the global exchange में जो उस टाइम रेट चल रहा था on twenty first of July eight thirty P M Indian standard time. अब इस चीज को लेके काफी चीजें जो है वो बैकलैश में आ रही है, ऑल्दो यहाँ पे action required, I am sure इसके बारे में आपको पता होगा। फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन, ये पूरी की पूरी डिटेल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ये पूरा आर्टिकल आपको मिल जाएगा। यहाँ पे कॉइन डीसीएक्स के फाउंडर जो है वो सामने आए एंड उन्होंने यहाँ पे काफी चीजें बोली regarding wazirx forty five and fifty five percent plan. Hate to be saying this. यहाँ पे जो कॉइन डीसीएक्स के ओनर है उन्होंने बड़ा क्लियर करा कि wazirx यहाँ पे सिंक में नहीं है with fifty five forty five percent approach that the platform has announced to deal with the hacking attack that saw almost half of its reserve getting stolen. On nineteenth of July, wazirx experienced a significant security breach, resulting in this loss of over two hundred thirty million dollars worth of cryptocurrency asset. अब यहाँ पे जो है वो बैकलैश आ रहा है not only from coin D C X but अलग अलग लोग। यस, एज अ कम्युनिटी हम लोग भी यहाँ पे काफी बार ट्वीट कर रहे हैं, बट यहाँ पे इवेंचुअली निश्चल सेठी ने कोई स्टेप जो है वो इवेंचुअली लेना पड़ेगा, कोई टाइमलाइन यहाँ पे डेफिनेटली उन्होंने देनी पड़ेगी। यहाँ पे ऐसा नहीं है खाली पोल को लेके यहाँ पे निश्चल सेठी जो है वो चुप हो गए। यहाँ पे उन्होंने बोला है कि all options on the table are for fund recovery. Shetty said that outreach efforts to different crypto exchanges are going to be crucial. यहाँ पे जो है वो हेल्प भी मांग रहे हैं बाकी के एक्सचेंजेस से, जहाँ पे यस आज के टाइम में कोई रिस्पॉन्स इनको नहीं मिल रहा। एंड रिस्पॉन्स क्यों नहीं मिल रहा? Because of the previous यहाँ पे जो टसल जो है वो चल रही थी। Yes, one of the exchange जिसका नाम यहाँ पे सामने आ रहा है इस बाइनेंस।
बाइनांस के बारे में सुनने में आ रहा है कि निश्चल सेठी ने यहाँ पे बाइनांस से थोड़ी मदद मांगी एंड वही चीज आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हो। Crypto haste, WazirX seeks help from Binance to bail out customers. Now this is actually very important. अब क्यों इंपॉर्टेंट है, तीन इसके रीजंस है। सबसे पहला रीजन अगर हम यहाँ पे बात करें, the report added that Binance held approximately eighty million dollar worth WazirX token on the day of crypto hack. This compromised WazirX capability to use its own funds to pay back some part of the customers' asset. अब यहाँ पे जो है wazirx जो है वो बाइनांस की हेल्प ले रहा है कि आप हमारे डब्ल्यू आर एस टोकन जो है उससे हेल्प कर दो यहाँ पे कस्टमर्स की, बट इन रिस्पॉन्स यहाँ पे कुछ भी चीजें जो है वो सामने नहीं आ रही। Their legal dispute is still going on. There are components of WazirX business which are still under Binance control, including the revenue, the surplus of it. Even its W R X token is under their control. So they have reached out to Binance and the talks are on, but at early stages. काफी अर्ली स्टेजेस में टॉक है, सो ये कहना कि ये चीजें होगी या नहीं होगी that is up in the air. यहाँ पे इसकी कोई गारंटी नहीं लेता ऑल्दो, बट पास में इनके बीच में काफी टसल जो है हमने देखी थी। यस, यहाँ पे अब क्या चीजें जो है अगर वो इम्पैक्ट होती है, अगर बाइनांस चाहे तो यहाँ पे डेफिनेटली हेल्प कर सकता है, बट यहाँ पे अगर हम बाइनांस की बात करें, बाइनांस यहाँ पे खुद ब खुद अपना एफ आई you compliance के लिए आगे बढ़ता जा रहा है। सो सेइंग कि ये पॉसिबिलिटी लगती है, वेल, बहुत कम यहाँ पे पॉसिबिलिटी लगती है, because अगर हम पास में देखें तो इन दोनों के बीच में काफी बड़ी टसल हुई थी। अब ये चीजें जो पास में हो चुकी है ये कहीं ना कहीं बताता है कि wazirx शुरू से ही ऐसा एक प्लेयर रहा है इन दी मार्केट। ऐसा नहीं है wazirx को लेके और भी काफी आर्टिकल जो है वो सामने आ रहे हैं। Coinbase, Polygon join India's B W A internal group for probe. अब क्या चीजें यहाँ पे निकल के आती है that is more important. यहाँ पे यस हम सबको पता है ये हैक जो है वो बहुत बड़ा, two hundred thirty million dollars का ये हैक है। जहाँ पे हम यूजर के फंड्स की बात करते हैं, अभी तक उनको विड्रॉ नहीं मिला। एंड जैसा बोलते हैं इन दी मार्केट, जब तक आपके पैसे आपके पास वापस नहीं आते, वेल, जो भी बातें हो रही है वो हवा में बातें हो रही है, and that we agree on. अभी तक बातें हो रही है fifty five percent of the fund जो है वो वापस दे दिए जाएंगे। थर्ड ऑफ अगस्त तक ये पोल चल रहा है। उसी के साथ साथ निश्चल सेठी यहाँ पे ये भी बोल रहे हैं कि और भी ऑप्शंस हम लोग देख रहे हैं, यूजर जो यहाँ पे ऑप्शन देंगे उनके बारे में भी हम लोग सुन रहे हैं। आना एक फॉर्म जो है वो सर्कुलेट करा गया कि आपके क्या इनपुट्स हैं इस चीज को लेके, कैसे आप चाहते हो हम लोग इसको टैकल करें। वेल, इवेंचुअली ये चीजें जो है वो पहले ही हो जानी चाहिए थी। जहां पे हम इस एक पॉइंट को लेके काफी टाइम से बात कर रहे हैं, एक सबसे बड़ा इशू आज के टाइम में भी मार्केट में कि जो इंडियन एक्सचेंजेस है ना, ये आपके फंड्स को विड्रॉ करने ही नहीं देते as compare to the international exchanges. कोई भी एक्सचेंज आप पकड़ लो, बाइनांस पकड़ लो, कुकॉइन पकड़ लो, बिटगेट पकड़ लो, बायबिट पकड़ लो, कोई भी एक्सचेंज, बिंग एक्स पकड़ लो फॉर एग्जाम्पल, वो आपके क्रिप्टोज को विड्रॉ करने देते हैं। वहां से लेके आप अपने क्रिप्टोज को अपने कोल्ड स्टोरेज वॉलेट में सिक्योरली स्टोर करके रख सकते हो। कल के डेट में कौन सा एक्सचेंज आके ये बोलता है कि यार हम तो बैंकरप्ट हैं, हम अपने सर्विसेज और प्रोवाइड नहीं कर सकते।
उस केस में भी आपके जो फंड्स हैं वो रिस्क में रहते हैं। एंड ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो यहाँ पे काफ़ी नए रिटेल इन्वेस्टर आके इग्नोर करते हैं, रादर इग्नोर भी नहीं करते, ignore is a negative word. यहाँ पे वो आके, क्योंकि एक इंडियन एक्सचेंज जो है वो बहुत ईजी होता है टू यूज, वहाँ पे आप बैंक के थ्रू ट्रांसफर कर सकते हो और वहाँ पे क्रिप्टोज परचेज करके आप रखे रखते हो कि यार जब होगा बढ़ेगा प्राइस तब हम मार्केट में सेल ऑफ कर देंगे। एंड यही सबसे बड़ी मिस्टेक यहाँ पे नजर आती है। Two hundred thirty million dollars. Well ये जो अमाउंट है ये काफ़ी कम हो सकता था अगर यहाँ पे ये विड्रॉ जो है वो करने देते इंडियन एक्सचेंजेस। आज के टाइम में भी ऐसे काफ़ी इंडियन एक्सचेंजेस हैं which do not allow you to withdraw your crypto to your cold storage wallet. And इस इशू के ऊपर बात कोई नहीं करना चाहता, everybody stays mum on it. यहाँ पे ये बोला जाता है कि यार एफ आई यू की तरफ से हमारे पास गाइडलाइंस है, बट यहाँ पे जब तक आप एफ आई यू में रजिस्टर्ड नहीं थे उससे पहले भी आप क्रिप्टोज को विड्रॉ नहीं करने दे रहे थे। Is there something fishy about it? Well, I do think so. But on the other hand, काफी ऐसे इंडियन एक्सचेंजेस भी हैं जो आपके क्रिप्टोज को विड्रॉ करने देते हैं। The choice is up to you. Do you want to leave your assets with somebody else? किसी और के पास अपनी क्रिप्टोज जो है वो स्टोर करके रखना चाहते हो या अपने पास अपनी कस्टडी में अपने क्रिप्टोज को रखना चाहते हो? वेल, अगर अपने पास रखते हैं तो डेफिनेटली आप लोग बुल रन में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कमाएंगे। अगर किसी और के पास रखते हैं तो बस यही चीज़ आप लोगों ने कोशिश करनी है कि वो क्रिप्टो एक्सचेंज हो वो हैक ना हो, यहाँ पे वो बैंकरप्ट ना घोषित कर दे अपने आप को एंड आपके क्रिप्टोज वहां पे पड़े रहे। Well the last and final thing यहाँ पे जो हम बोलना चाहेंगे about the withdrawals of the fund जो आपके पड़े होंगे इन wazirx, वेल वो कब तक सामने आएंगे, कब तक आप उसको विड्रॉ कर पाओगे, क्या उसमें पूरी चीज़ें रहेंगी, वो अभी तक यहाँ पे क्लैरिटी नहीं मिली, कोई टाइमलाइन भी यहाँ पे नहीं दिया गया। अगर ये पोलिंग हो रही है तो यहाँ पे डेफिनेटली टाइमलाइन जरूर देना चाहिए। पोलिंग खत्म है ऑन थर्ड ऑफ अगस्त, क्या उसके बाद आप टाइमलाइन दोगे या उससे पहले ही आपने टाइमलाइन देनी चाहिए थी? एंड जब भी यहाँ पे विड्रॉल्स खुलेंगे, कितने लोग यहाँ से विड्रॉ करेंगे अपने funds, are you prepared for it? क्योंकि ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनका आंसर तभी मिल पाएगा जब हम इनसे क्वेश्चन पूछेंगे। With that said guys, आज का वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.